Hi students and welcome to CareerKul, the educational Gurukul. In this video we'll be talking about Triple M Gorakhpur. तो अगर आप engineering करने जा रहे हो, बहुत से स्टूडेंट्स के पास बहुत कंस्ट्रेंट्स रहते हैं एंड स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। यूपी के स्टूडेंट्स खासकर ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए तो ज़िंदगी थोड़ी सी सेटल हो जाएगी। तो हम ट्रिपल एम को देखते हैं जो एक गवर्नमेंट कॉलेज है, फीस थोड़ी सी इसकी कम है, प्लेसमेंट इसके दो से तीन ब्रांच में काफ़ी अच्छे हैं। यूपी में दिक्कतें हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में भी, H B T U, triple M के बाद जो कॉलेजेस हैं वहाँ पे प्लेसमेंट्स की थोड़ी दिक्कत है। राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेजेस में टीचर्स अच्छे हैं लेकिन फिर इंफ्रास्ट्रक्चर और प्लेसमेंट थोड़ा सा दिक्कत है, बट सस्ते हैं। सो कंपैरेटिवली यूपी, बिहार और राजस्थान में थोड़ी सी इश्यूज हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में, वहीं लेकिन एमपी में नहीं है। तो one of the colleges UP के अंदर जहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज कम हैं वो है ट्रिपल एम गोरखपुर। पहले ट्रिपल एम गोरखपुर में टीचर्स का कोई इशू नहीं है, very good teachers, PhD, well maintained website, आप ऑनलाइन रिसर्च करोगे आपको सारा डेटा ट्रांस ट्रांसपेरेंटली अवेलेबल है, आपको सारी इंफॉर्मेशन ऑनलाइन मिल सकती है, ठीक है। प्लेसमेंट्स की बात करते हैं, अगर आप प्लेसमेंट में जाना चाहते हो ट्रिपल एम के कि कैसा प्लेसमेंट है एग्जैक्टली, आप इनका प्लेसमेंट इनकी वेबसाइट पे पूरा देख सकते हो। इन्होंने ईयर वाइज लगाया है, ईयर वाइज मतलब 2006 से लेके अभी तक का 14-15 साल का ईयर वाइज प्लेसमेंट है, और वो भी आईआईटी से अच्छा लगाया है इन्होंने। इन्होंने हर एक ब्रांच का, हर एक कंपनी ने कौन से ब्रांच से कितने बच्चे लिए, ये पूरा लिखा है। तो ये बहुत अच्छा एक चीज़ है जो बच्चों को ट्रांसफर ट्रांसपेरेंसी देगी, जो बाकी कॉलेजेस में भी नहीं होता। वो कहीं ना कहीं ये चीज़ें छुपाते हैं क्योंकि रेपुटेशन टू प्रोटेक्ट होती है, बट ट्रिपल एम ने ये नहीं किया है, तो मैं इसका फेवर करूंगा। That's that's a very good thing they did it for the students. तो आप प्लेसमेंट इनका पूरा इनकी वेबसाइट पे देख सकते हो। अब मैं प्लेसमेंट्स का स्टैटिस्टिक्स और जो उन्होंने दिया है आ, क्या कहते हैं एमएचआरडी में, वो भी बता दूं। स्टैटिस्टिक्स क्या है, पिछले तीन साल में ओवरऑल इनके वहाँ thirty, thirty five, thirty six percent placement हुआ है। यानी कि अगर सात सौ बच्चे रहते हैं तो दो सौ बीस बच्चों का ही प्लेसमेंट हो पाता है, दो सौ बीस, दो सौ तीस, दो सौ चालीस, ठीक है। थोड़े से और हो जाते हैं क्योंकि ये डेटा वो है जब तक मतलब ऑन कैंपस वाला है, थोड़े से और हो जाते हैं ऑफ कैंपस में, लेकिन इसी के आसपास रहता है। आप मान लीजिए ढाई सौ ये दे रहे हैं, तीन सौ हो जाता है, तो आप फिफ्टी परसेंट तक प्लेसमेंट मान सकते हो एटलीस्ट ऑफ कैंपस या ऑन कैंपस मिला के। जब वो लोग, जैसे कि बच्चे होते हैं ना, वो लोग कैंपस में रहते रहते ही इंटर्नशिप कर रहे हैं, उनका प्लेसमेंट हो गया, ऐसा फिफ्टी परसेंट तक आप प्लेसमेंट मान सकते हो। इन्होंने वैसे रिपोर्ट अपना on campus thirty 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 five percent last तीन साल में किया है। मीडियन सैलरी इन्होंने अपनी चार लाख के करीब बताई है। देखिए सुनने में काफी कम लग रहा है, बट अब मैं और आता हूं और डिटेल में जाता हूं इसके। हाईएस्ट पैकेज इनका उन्नीस लाख का है, अगेन अच्छा हो गया। तो यहाँ पे रिकमेंडेड ब्रांचेस कौन सी हैं, सी एस, ई सी और ट्रिपल ई तक आप जा सकते हो। उसके नीचे जो है मैकेनिकल, IT तक भी जा सकते हो, सी एस, I T और ई सी, बस इन्हीं का प्लेसमेंट ही हो रहा है। आ-, आपके पास डेटा है, आप जाके देख भी सकते हैं। मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल और केमिकल, इनका प्लेसमेंट, सिविल का प्लेसमेंट्स नहीं हो रहे हैं। हाईएस्ट इनका मैंने 19 लैक्स आपको बताया, विच इज गुड इनफ, ठीक है, आ, अच्छा है, मतलब 1 लाख के करीब करीब हाथ में सैलरी आ रही होगी स्टूडेंट की। और एक एवरेज इनका जो है तकरीबन 6 लाख के करीब है, तो ठीक है 6 लाख एवरेज, क्योंकि मीडियन लेकिन 4 ही लाख है, ठीक है। और सी एस ई सी में ओवरऑल प्लेसमेंट इनको मिल जा रहा है। फीस इनके वहाँ कुछ ज़्यादा है नहीं, 1 लाख की फीस है। अगर आप वेबसाइट पे इनकी फीस देखोगे तो उन्होंने 1 सेमेस्टर की दी हुई है, लेकिन फिर जो दूसरा सेमेस्टर होता है उसमें कुछ देना नहीं होता। फर्स्ट सेमेस्टर में फीस दो, सेकंड सेमेस्टर में कोई फीस नहीं देनी होती इनके वहाँ, ऐसा है। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन मिलके अगर आपको समाज कल्याण स्कॉलरशिप मिल जा रही है तो मैं कहूँगा चलो मैकेनिकल, सिविल, केमिकल भी पढ़ा जा सकता है, बट फिर उसके साथ वो जो रास्ते निकल रहे हैं उसमें फंसने वाली इश्यूज हैं, क्योंकि आप गवर्नमेंट की तरफ मुश्किल होती है, फिर एमबीए की तरफ या तो जाना पड़ेगा, तो आपको अपने कंस्ट्रेंट्स देखने पड़ेंगे कि मेरे पास कितना पैसा है, कितना मैं एफर्ट डाल सकता हूँ, मेरे आगे की प्लानिंग क्या है, क्योंकि करियर से बहुत चीज़ें लिंक हो जाती हैं, ठीक है। और इनके वहाँ अगर आप सीएस ले रहे हो, लेना चाह रहे हो, तो इससे पहले जो आता है वो बस एचबीटीयू ही आता है, ये एचबीटीयू के बाद आता है। तकरीबन एचबीटीयू IT चालीस तीस हज़ार तक खत्म होता है और ये जो है 40,000 तक खत्म हो जाता है, IT 47 तक, ईसी 53 और मैकेनिकल जो है 82 तक, ठीक है। तो अगर आप प्रोफेसरशिप में जाना चाहते हो, मैकेनिकल डिपार्टमेंट में, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में, सिविल डिपार्टमेंट में, तो यहाँ लिया जा सकता है। बाहर पढ़ना जाना चाहते हो तो लिया जा सकता है, एमबीए करना चाहते हो तो लिया जा सकता है, गवर्नमेंट की तैयारी यूपीएससी या आईएएस की करना चाहते हो तो लिया जा सकता है। और अगर आप चाह रहे हो कि भाई मैं आगे जाके, अ, एसएससी, बैंकिंग इस वाले एग्जाम में जाऊँ तो भी लिया जा सकता है, बट सोच समझ के लोअर ब्रांचेस, अ, लीजिएगा यहाँ ट्रिपल एम में, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल रिव्यू है हमारा, अ, ट्रिपल एम का, ट्रिपल एम गोरखपुर का। हाँ, एक चीज़ और कि इसमें 10% जो सीट्स हैं, 10% जो इनकी सीट्स हैं वो ऑल इंडिया कोटा पे भी हैं, बाकी जो सीट्स हैं वो केवल, अ, यूपी के स्टूडेंट के लिए हैं। So thank you very much, this is Sagar Anand, your career counsellor. Thank you for watching.